Hello and welcome guys, मैं JUGAL ARYA आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम अर्धवार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा 9वीं हिंदी का एक पेपर लेकर आए हैं संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें। इसी प्रकार नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। मैं फटाफट आपके सामने ये वैकल्पिक प्रश्न रखता हूँ। इन वैकल्पिक प्रश्न में पहले कहा गया है प्रेमचंद्र जी का जन्म कब हुआ था, तो ये हुआ था आपका 1880 में। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं, तो हम इसका ऑप्शन बी रहेगा सही। फूले नहीं समाना का वाक्य है, तो ये लोकोक्ति है। तत्समक शब्द मुहावरा या विदेशी शब्द, तो इसका आएगा मुहावरा। राहुल जी ने 1929 तथा 30 में लाशा की यात्रा किस देश के रास्ते से की थी, तो इसकी आएगी नेपाल से। अब हम कुछ रिक्त स्थान को कवर करने वाले हैं, तो पहले वाले रिक्त स्थान को देखते हैं। संध्या का समय जब होता है तो बैल अपने खाली स्थान पर पहुंच जाता है, तो संध्या का समय होता है तो बैल अपने पुराने स्थान पर पहुंच जाता है। राहुल जी के द्वारा रचित पुस्तकों की लगभग संख्या कितनी है, तो ये 150 राहुल जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या है। कविता के शब्दों के अनुशासन को खालिस्तान कहते हैं, तो शब्दों के जो अनुशासन रहता है उसको छंद कहते हैं। फूले नहीं समाना खालिस्तान उदाहरण है, तो ये फूले नहीं समाना एक मुहावरे का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं हम वैकल्पिक प्रश्न सत्य सत्य में। किसी एक वर्ण की आवृत्ति होने पर यहाँ यमक अलंकार कहलाता है। मैंने पढ़ा किसी एक वर्ण की आवृत्ति होने पर चमक अलंकार कहलाता, तो इस हिसाब से ये ऑप्शन रहेगा असत्य। लेकिन यदि यहाँ चमक की जगह पर यमक होता तो वो सही कहलाता। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये इस वाले ऑप्शन का आपका आंसर रहेगा असत्य। रस प्रमुख रूप से 9 प्रकार के होते हैं, तो ये भी आएगा आपका असत्य। अब आगे बढ़ते हैं हम, लाछंद कवित्री ने आत्मज्ञान को ही सच्चा ज्ञान माना है, तो ये सही है आपका। लाछंद कवित्री ने आत्मज्ञान को सच्चा, काव्य की शोभा बढ़ाने तत्व को रस नहीं उसको अलंकार कहते हैं, तो ये असत्य आएगा। अब हम जोड़ी कवर करते हैं, तो जोड़ी में हमारा बताया गया है कश्मीरी कवि, तो कश्मीरी कवि का आ जाएगा आपका लाछंद से संबंधित रहेगा इसका, तो पहले वाले का हम लगा देते हैं लाछंद। शब्दों के पूर्व लगने वाले शब्द को कहते हैं उपसर्ग। कबीर की रचना, तो कबीर द्वारा लिखी गई रचना कौन सी है, तो इसकी आएगी कबीर की ग्रंथावली। और गधे के गुणों का बखान किसने किया, तो ऋषि मुनियों ने गधे का गुणों का बखान किया या पराकाष्ठा के बारे में बताया गया है। अब हम एक शब्द या एक वाक्य के उत्तर को समझते हैं। पहला वाला एक शब्द है निष्पात शब्द किसे कहा गया है, तो निष्पात शब्द को हम यदि एक शब्द में बोला जाए तो अतिरिक्त भार वाला शब्द निष्पात शब्द कहलाता है। या किसी भी शब्द को पर जब अतिरिक्त भार, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, जब किसी भी शब्द पर अतिरिक्त भार दिया जाता है तो वो निष्पात शब्द कहलाता है। अब मैं खा वाला मैंने इसको टेली किया, इसको मेरे हिसाब से बनाया, तो ये कबीर जी ने पहले पद में किसका विरोध किया है, तो कबीर जी ढोंग और आडंबर का विरोध करते हैं। फिर भी आप एक शब्द में उत्तर इसको लिख सकते हैं, ढोंग एवं आडंबर है ना। यदि आपको और अलग से इसका एक्यूरेट आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि आपके साथियों को भी इसका सही आंसर मिल सके। लेकिन इसका आंसर ढोंग एवं आडंबर हमने रखा है। अब आगे देखते हैं, लाख किसे कहा? तो लाख के दो बारे में बताया गया है। एक तो लाख हमारी जो हम पहनते हैं या करेंसी से संबंधित भी होता है, लेकिन लाख का यदि एक शब्द में उत्तर देना है आपको तो इसको लिख सकते हो आप प्राकृतिक राल, राल, प्राकृतिक राल को लाख कहा गया है। अब आगे बढ़ते हैं, लाछंद ने सच्चा ज्ञान किसे बताया है? तो लाछंद द्वारा अभी हमने एक किया था, तो आत्मज्ञान या आत्मा के द्वारा प्राप्त ज्ञान को सच्चा ज्ञान बताया है। बाकी के आपके क्वेश्चन आंसर हैं, ये हम आपके सामने रख देते हैं, आप सभी इनको आपके बुक्स में मिला सकते हैं और देख सकते हैं। वीडियो साथियों यदि हमारा पसंद आए, चैनल पर हमारे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी प्रकार से नए प्रश्न पत्र या नए पेपर की वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।